गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो भाई आज मैं बढ़िया सी कचौरी की रेसिपी आप सभी के लिए लेकर आई हूँ। तो भाई सर्दियों में कचौरियाँ खाने का मज़ा ही अलग है, लेकिन सर्दियों में क्या होता है ना कि नए आलू आते हैं और उनकी पिट्ठी है ना बहुत ही बढ़िया सी नहीं बन पाती है, थोड़ी सी पिट्ठी उसकी मतलब चिपचिपी सी टाइप की हो जाती है। जैसे कि पुराने आलू की बनती है ना, वो हमारे नए आलू की पिट्ठी नहीं बन पाती। तो उसका भी सॉल्यूशन मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ। जिन लोगों का है ना कचौरियाँ बनाना सिर दर्द लगता है, उनके लिए बहुत ही आसान सी रेसिपी और बहुत ही बढ़िया सी कचौरियाँ बनकर तैयार होती हैं। आपको दिख रहा हो कितनी फूली फूली और बढ़िया सी फीलिंग वाली मेरी कचौरियाँ तैयार हुई हैं और इसी की रेसिपी आज आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, हम आटा तैयार कर लेंगे। आटा तैयार करने के लिए मैंने जो गेहूँ का आटा होता है ना नॉर्मली जिसे हम डेली रोटियाँ बनाते हैं, वही आटा है। यहाँ पर मैंने इसमें नमक डाल दिया स्वाद अनुसार और कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ जैसे कि हम रोटियों का आटा बनाते हैं उसी तरीके से हमें आटा लगाकर तैयार कर लेना है। सॉफ्ट हो, देखिए इसका आटा टाइट नहीं बनाना है आपको, इसका आटा आपको बिल्कुल सॉफ्ट बनाना है, क्योंकि कचौरियों का आटा है ना थोड़ा सा सॉफ्ट होता है, जिससे कि वो हाथ से भी अच्छे से बन जाएंगी कचौरियाँ हमारी। क्योंकि कचौरियों को ना अगर हाथ से बनाते हैं तो वो बिल्कुल भी फटती नहीं है, बढ़िया बनती है, इसीलिए आटा थोड़ा सा मुलायम रखना है। तो यहाँ पर मैं आटे को बढ़िया से गूँथ कर इस तरीके से मुलायम कर लूँगी। देखिए कचौरियाँ है ना आपके आटे पर ही डिपेंड करती हैं, आपका जितना बढ़िया मुलायम आटा तैयार होगा उतनी बढ़िया आपकी कचौरियाँ बनेंगी। तो यहाँ पर मैंने सॉफ्ट तैयार कर लिया है। तो चलिए अब फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। फिलिंग बनाने के लिए मैं यहाँ पर पहले सूखा मसाला पीस लूँगी। तो सबसे पहले मैं ले लिया एक साबुत लाल मिर्च, थोड़ा सा ले लिया साबुत धनिया, थोड़ा सा साबुत जीरा, थोड़ी सी ले लिया सौंफ साबुत, और इन सारे मसालों को मैं पहले पीस लूँगी। तो यहाँ पर मैं सिलबट्टे पर पीस रही हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा मसाला है, तो इसके लिए मिक्सी मिक्सी से बेटर सिलबट्टा है, तो सिलबट्टे पर ये थोड़ा सा मसाला फटाफट से पीस जाएगा। और जैसा हमें चाहिए ना मसाला वो सिलबट्टे पर ही तैयार होगा। तो यहाँ पर हमें दरदरा मसाला चाहिए। देखिए जब हलवाई कचौरियाँ बनाते हैं ना तो वो इसी मसाले को कचौरियों को जो फीलिंग होती है आलू की उसमें डालते हैं, तो इससे क्या होता है हमारी कचौरियाँ बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इसीलिए सबसे पहले हम ये फीलिंग बनाने के लिए सूखा मसाला तैयार करेंगे, वो भी दरदरा। आप अगर ज़्यादा कचौरियाँ बना रहे हैं तो आप मिक्सी में भी दरदरा मसाला तैयार कर सकते हैं। मैं थोड़ी कचौरियाँ बना रही हूँ तो इसीलिए मैंने सिलबट्टे पर देखिए तैयार कर लिया है। तो देखिए कितना दरदरा है ना, ऐसा ही मसाला आपको पीसना है। तो दरदरा मसाला तैयार हो गया है। तो चलिए अब फीलिंग की तैयारी करते हैं। फीलिंग के लिए मैंने चार आलू ले लिए हैं उबले हुए, जो कि मैंने पहले से ही उबाल कर रखे हुए हैं, और ये आलू बिल्कुल ठंडे हैं। जब भी कभी आप कचौरियाँ बनाएं या पराठे बनाएं तो ठंडे आलू की ही आपको फीलिंग तैयार करनी है। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से घिस कर आलू की फीलिंग तैयार करूँगी। आपके पास अगर मैसर हो तो आप उससे भी कर सकते हैं, लेकिन आलू में है ना कोई भी गांठ नहीं होनी चाहिए, नहीं तो हमारी कचौरियाँ फूट जाएंगी। अब हम एक फ्राई पैन ले लेंगे। फ्राई पैन को मैंने गैस पर रख दिया है। अब थोड़ा सा चढ़ा लूँगी इसमें सरसों का तेल, जो कि पहले से ही पका हुआ रखा हुआ है मेरे पास। तो ये पका हुआ है, इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस इसे हल्का सा गर्म करेंगे। अगर आपका तेल कच्चा है तो उसे अच्छे से गर्म कीजिएगा, पकाइएगा और उसके बाद गैस को बंद करके उसमें मसाले डालिएगा, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। तो यहाँ पर तेल ऑलरेडी मेरा पका हुआ है, तो इसे हल्का सा गर्म करूँगी और उसके बाद जो मैंने सूखा मसाला पीसा था उसे इसमें डाल दूँगी।
देखिए, अगर आप ज़्यादा तेज़ तेल में अपने मसाले डालेंगे ना तो मसाले जल जाएंगे और उनका फ्लेवर बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, उनकी जो खुशबू होती है ना वो ख़त्म हो जाएगी। तो इसीलिए ज़्यादा तेज़ तेल में नहीं डालें। देखा होगा आपने, देखिए ये तेल मेरा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। तो यहाँ पर मैंने मसाले डाल दिए हैं। इसके बाद हम इसमें चलाते हुए इसे मिक्स करेंगे अच्छे से और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच बेसन। जी हाँ, बेसन। देखिए नए आलू की जो पिट्ठी होती है ना, वो जैसा कि मैंने आपको बताया चिपचिपी हो जाती है थोड़ी सी, उसमें थोड़ा सा पानी सा होता है। तो हमने एक चम्मच बेसन ऐड कर दिया और इस बेसन को भून लेंगे। तो इससे क्या होगा, जो आलू में हमारे में एक्स्ट्रा पानी होता है उसे ये ऑब्जर्व कर लेगा और हमारी पिट्ठी बिल्कुल एकदम बढ़िया बनेगी जैसी हमें चाहिए। तो आप कभी भी लगे आपको कि आपके आलू चिपचिपे वाले हैं, पिट्ठी अच्छी नहीं बनेगी, तो आप एक चम्मच बेसन इस तरीके से भून लीजिए और उसके बाद उसमें आलू ऐड कीजिए। तो अब यहाँ पर हम मसाले ऐड कर लेते हैं। तो सबसे पहले डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ी सी हींग और अब बिल्कुल बारीक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, जो कि मैंने बीच से दो पार्ट करके बिल्कुल बारीक बारीक काट ली है। क्योंकि देखिए जब हम पराठे या फिर कचौरी बनाते हैं तो अगर हम गोल मिर्च काटते हैं तो उनका बाहर निकलने का डर रहता है, तो इसलिए बीच से दो पार्ट कीजिए और बिल्कुल बारीक बारीक मिर्च को काट लीजिए। यहाँ पर थोड़ा सा डाल दिया मैंने अमचूर पाउडर। इस सारों सारे जो मसाले हैं इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और देखिए कलर बढ़िया सा आ गया। उसके बाद जो आलू मैंने मैश किए थे उन आलू को इस तरीके।
बढ़िया से दोनों तरफ से गोल्डन होने तक सेक लेनी है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया सी हमारी कचौरी बनकर तैयार हुई है। ये देखिए, तो इसी तरीके से मैं अपनी सारी कचौरियाँ तैयार कर लूँगी और गर्मा गर्म हरे धनिया की चटनी के साथ सर्व करूँगी। तो चलिए आज की डिनर की प्लेट लगा लेते हैं। तो आज मैंने कचौरियाँ बनाई थी डिनर में और उसी की रेसिपी आज आप सभी के साथ शेयर की। तो आप सभी को मेरी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, देखिए कितनी बढ़िया फीलिंग वाली तैयार हुई है ना हमारी कचौरी एकदम, ना ही तो इसके अंदर ऑयल भरा है, बिल्कुल बढ़िया बनकर तैयार हुई है। तो ये लीजिए, आप सभी भी खा लीजिए।
गर्मा गर्म कचौरी हरे धनिया की चटपटी चटनी के साथ। तो, तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। Bye bye, thank you so much.